नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे बहुत ही अलग तरह के स्नेक्स, बहुत ही अलग तरह का नास्ता, तो चलिए, बनाते हैं, मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे, आइक करें, शेर करें, चैनल पर नहीं हैं, तो सब्सक्राइब करें, और कमिट करके बताएं, कि मेरी वीडियो आपको कैसे लगी, इसको बनाने के लिए हमने, चार उबले हुए आलू लिये हैं, और अभी हम इनको मैस कर लेंगे, चमच की साहता से, यह देजिए, और अभी हम इसके अंदर, एक कटोरी मुर्मुरा डालेंगे, एक कटोरी भर के डाले हैं हमने, अभी यह थोड़ा सा पनीर है, घर का बना हुआ पनीर, फ्रेश यह डालेंगे, अभी एक चमच साबुत धन्या डालेंगे, एक चमच साबुत जीरा डालेंगे, अभी आदा कटोरी साबुत दाना लिया है, इसको हम ग्राइंड कर लेंगे, यह भी इसके अंदर एड़ करेंगे, ताकि यह अच्छे से बाइंड हो जाए, यह दो प्याज डालेंगे, दो हरी मिर्च लिए हमने, कि डालेंगे, आदा चमच हल्दी पाउडर, स्वादा नुसार नमक, और आदा चमच डाल मिर्च पाउडर, डाल कर, इसको अच्छे से मिलाएंगे, हाथ की सायता से हम, इसको अच्छे से मिलाएंगे, पहले हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, बिल्कुल अच्छे से मिला लेंगे, इसको मिक्स कर लेंगे, चौँकि हमने बॉइल आलू लिए हैं, उबले हुए, आलू उसमें भी पानी होता है, तो यह देखिये, वी हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, क्योंकि सा्ब दाना सो हता है वो पानी डालने के य software बंव मिक्स करएंगे और कुछ दिर रखेंगें 57 मिनट और 57 मिनट के बाद आम इसको थोड़ा-थोड़ा mix करेंगे सारे को और अभी इसमें से better लेंगे और हमारे snacks त्यार करेंगे इसको दबा दबा कर हम Snacks बनाएंगे, अच्छे तरीके से, आप जैसे चाहें छेव दे सकते हैं, तो अच्छे तरीके से दबा दबा कर Snacks बनाने हैं आप गो, तक ही व्राइ करते हैं, ये वगत तूटे नहीं, और बहुत ही टेस्टी स्वादिश्ट नास्ता बनकर त्यार होगा दोस्तों आप बनाते मनाते ठक जाएंगे लेकिन खाने वाले नहीं ठकेंगे तो एक बाद जरूर ट्राइ करना मेरी वीडियो आपको अच्छे लगे लाइक करें शेयर करें चैनल पर नहीं है तो सस्क्राइब करें हमने सारे रड़ी के लिए और अभी थोड़ा सा हमने रिफाइंड ओल डाला है और अच्छे से गरम हो गया तब इसके अंदर हम यह स्नेक्स जो नासता है वो रख देंगे यह फटा-फट से बन जाएंगे ज़ादा टाइम नहीं लगेगा और धीमे आज पर इनको फ्राइ करना है एक साइड से और जब एक साइड से यह अच्छे तरीके से फ्राइ हो जाएं तब हम इनको दूसरे साइड फटेंगे यह लीजिए एक तरफ से बिल्कुल अच्छे से फ्राइ हो गए यह देखी कितना अच्छा कलर आया है देखी कितने प्यारे लग रहे हैं हमारे स्नेक्स और यह पकने के बाद बहुत ही सॉफ्ट और हलके भी हो जाते हैं बहुत ही सुन्दर कलर आया है बहुत ही उपर डिजाइन बन गया इनके और यह लीजिए रडी है बिल्कुल सभी बनकर अभी हम सरव कर देते हैं देखी कितने प्यारे स्नेक्स बनकर त्यार हुएं कितना प्यारा नास्ता तगरा है हमारा आप इनको दही चटनी उदेने वाली चटनी धनिया चटनी किसी के साथ भी काएं सोस हमने इनको टमेटो सोस के साथ सरव किया है यह देखी कितने प्यारे बने हैं तो एक बाद जरूर ट्राइ करना और कमेंट करके बताना कि मेरी यह वीडियो आपको कैसे लगी अंदर से देखी विल्कुल अच्छे से पक गए हैं यह देखी कितना सारा टमेटो सोस के साथ खाईए और सबको खिलाईए एक और तोड़की दिखाते हैं आपको बिल्कुल अच्छे से पकते हैं बिल्कुल भी कच्छे नहीं रहते यह में आज पर पकाना है ध्यान रखिए और जड़ा सा तेर लगा है थैंक्स फॉर वोच्टिंग झाल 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 झाल